हालो गोरो भी आगे मैं बोल रहा हूँ यह यह रहा हुआ कि यह आज न स्वेक्टेशा जगे जो अपार था हूँ आप आपे अर्ली मॉनिंग जा सकते हूं मतलब था एक्सप्डूल करके ही मालोगे आप्सोच रहा था अभी चले जाऊँ मतलब अभी जाओं सुबह पहुंच जाओंगा जा सकते हैं? जा सकते हो, जा सकते हो ऐसा जाता हूं फिर मैं तो जिनने नहीं बता हुने बता दूँ के आज सुबह ओफ रूडिंग करते वक्त मुझे गौरवने एक जगे बताई कोई रॉक पेंटिंग्स है किसी नदी नाले के केवस में राजस्तान और MP के बॉर्डर में और अपरेंटली काफी कम इंफोर्मिशन उसके बारे में इंटरनेट पे अवेलेबल है तो मैंने सुचा कि जाएंगे कभी ने कभी लेकिन अब मन कर रहा है कि आज ही चलो इसलिए मैंने अपना समान उठाया और जिमनी में डाला और रवाना हो गया मेरे ख्याल से ना चुप मुझे वह बात भी गई जब गौरावने मुझे बोला कि अगर जिमनी है तो सिर्फ आफ रोडिंग नहीं एक्स्प्लोर भी करना चाहिए कुछ ऐसा एक्स्प्लोरेशन जहां पर ओफ रोडिंग भी हो जाए I think वो कही न कहीं ट्रेल्स और टेल्स की बात कर रहा था मुझे बस मोटा मोटी ये पता है कि लोकेशन MP में है बट राजस्तान से अगर आप रावत बाटा साइट से बाटर क्रॉस करोगे तो पहुंच जाओगे MP हो के जाने वाला रास्ता थोड़ा सही हो सकता है मेरा ब्रोड से जाने वाला रास्ता सही हो सकता है लेकिन हम जाएंगे शॉट कर से लेट सी क्या होता है वह वाट अ बीटिफुल मॉर्निंग क्या खूपसरा सन्राइज देखने को मिला है और खूपसरा सन्राइज के साथ में महाल कितना खूपसरता हो देखो आप कि अब तक स्मूध रोड सगरा मिल रही थी अब ना फोन में नेटवर्क है और ना ही कुपसरत रोड जो है वो यहाँ पर बजी है मुझे ये ट्रेल्स फॉलो करनी है लिटरली जिहाँ ट्रेल्स फॉलो करने का वक्ता आगे वैसे मैंने रात को थोड़ा से सच करके पता लगाया कि जो दूसरे साइड वाला रास्ता है जो ऑफ रोड सेक्शन उसमें भी थोड़ा बहुत है लेकिन मेरे एपिटाइट जितना नहीं है अलसो वो लंबा बहुत है अब जो हमारे पास में गाड़ी है जिमनी जैसी जो कि कवर कर सकती है रास्ता और ट्रेल आलमोस्ट पता है कि किदर जाना है तो भी है उस रास्ते क्यों जाएं क्या बहतरीन कार है जिमनी जैसी राइड रोडस पर इसकी राइड क्वालिटी एक्सलेंट है इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरंस इसका वेड डिस्टिबिशन इसके गीरिंग इसके एंगल्स हर एक चीज सेंस बनाएगी आपको जब आप इसको ऑफ दिरोड लेके जाओगे सच बता हूं तो मैं इस गाड़ी को कई वार ओफ रोड सेर्फ इसले लेके जाता हूं क्योंकि मुझे बहुत ची फीलिंग आदी लेकिन आप मुझे यह फीलिंग आ रही है कि श्याद आगे जिहां आगे रिवर बैड है तो मुझे नीचे उतरना वड़ेगा इस अलवेज अगूड आइडिया कि आप ऐसे अबस्टिकल्स को क्रॉस करने से पहले एक बार पैदल चलके उनका एसस्मेंट कर लो कि वहां पे गाड़ी जाएगी भी या नहीं जाएगी या कहीं पे कोई पत्थर कोई चीज जो है लूज ना हो यह तो अलमोस्ट सूका सा रिवर बेड़ है बट मैंने जिमनी को ही अभी कुछ दिनों पहले इस पिती में एक प्रॉपर फ्लोइंग रिवर जो है उसमें उतारा था कोई दिक्कत गाड़ी को नहीं होई ती तो यहां पे तो यहां पर आम शूर कोई दिक्कत नहीं होगी इस पीस आफ के लेज गो इ है जैसे आप देख रहों रिवर बेड़ पर कहीं पर भी बिना कोई जुचक के क्रॉल करता हूं बहुत ही बहुत ही बहुत ही जो है हो जाती आर्टिकुलेशन बहुत सब्रदस्त है और वह एक्शली बहुत हेल्प कर रहा है इंफेक्ट मुझे तो इंटुशन से आरे के हो गुगल करोगे जिमनी मोडिफिकेशन तो आपको समझ में आएगा मैं क्या बात करों बहुत अलग तरीकों से लोग मोडिफाय करते हैं इसको बहुत मोडिफिकेशन ओप्शन अवेलेबल है लेकिन ओरिजिनल यानि के स्टॉक जिमनी जो है वह भी बहुत केपिबल है यहां पर फोन में नेटवर्क नहीं दिखा दे रहा है मुझे जी हाँ फोन में नेटवर्क नहीं है वरना मैं गवरो को मेसेज जरूर करता है फोटो बेसता मैं कि मैं यह पहुच गया हूँ बहुत ही इजीली मतलब not that easily but पहुच गया हूँ अब मैं रॉक पेंटिंग्स तो पहुच गया था लेकिन मुझे इन पेंटिंग्स के बारे में नॉलिज बहुत ही कम थी All I knew was these paintings are thousands of decades old मैं इस नाले में जितना आगे चल रहा था paintings उतनी आगे तक दिखाई दे रही थी बट तभी ये हुआ मेरे फोन में नेटवर्क नहीं था इसलिए मुझे पता नहीं चला गौरव ने मेरे लिए डॉक्टर भट को वेजा है डॉक्टर प्रद्यूमेन भट दरसल इस केव और भानपुरा के आसपास कई historical monuments को lime light में लाने के लिए famous है अब जब इतने knowledgeable व्यक्ति मेरे पास में है तो बहतर यह है ना कि मैं इन सब चीजों की knowledge वे उनहीं से लूँ और यह करी करी दस से पंद्रा जार साल पराना चित रहे हैं और इतना बढ़िया बनाया हुआ है इधर की तरफ मोमेंट हो रहा है उली मुझ पाउन बनाए हैं हाथ बनाए और यहां गूलया बतारा है पंटडक्ताइल मनीज वेगन यहां हो जा जरही हो यहां कंदे पे उनहों यह चुछ भी सीकार हो किया ला करके जा रहे है स्पप्तर के निए जो काहनी है कि अबलग अलग अलग ताइम पीरियोट में तब सब निच gripe में अब traust के दो निए से तनी महां टेकी और मिलकुल उगए यहां तक देखिए अलग अलग कलर से है यह वो गहरा रहे यह थोड़ strict कहुं मेहरा है कपमाक्स आप बोलते हो कि कपमाक्स जो है वो इससे भी पहले की चीज है यह तो बहुत इवाल्ड हाइस्ट इवाल्ड फाम में हम इसको सबसे पुराना मानते थे रादी मानो आदी मानो आदी मानो तो बहुत इवाल्ड फाम था हम वो सेपियन का अच्छा तो वो लाको साल कपमार्ट और रूने। यह प्राने। क्या अबको प्राने होंगी। यह एक यह कुछ एक्प्टी पुराने रहते थे। तटेर लेक्षारे हों, यह वाशियरे होंगी। तो यह हैं गाल शबर हम दोंके लेगारे काम्ड इसे कि misf질che, मेरे अंदर के क्यूरियस बच्चे ने फिर डॉक्टर बर्ट से पूछा कि सिविलाइजिशन और लोग तो भारत के अलावा और भी जियोग्रिफिकल एरियाज में होते होंगे तो क्या और कहीं भी मिलती है ऐसी आर्ट बश्काइन फिरती बारत वह सेतर् साइंतार में अने यक पर अमरीका में मिलें प्रांस में मिलें स्पेंड में मिलें और उतन थे में और बहरत की जो पेंटिंग है उसमें हमारी कुरी तरीडिशनल जो देवलप्मेंट मर से हाशन, पशुपालन यूग भी है पशुपालन से पहले का है उसके बद क्रशी यूग चुरुबा उसकी सारी कहानिय मुप यहां पर चित्रों में मिलती है अज भी देखेंगे ट्राइबलों के घरों पर जाते हैं तो वहां पर इस तरह की बेल भूटे दर्वाजों के ओपर डॉर क राइना है निया भी पंगारू है निया भी अस्टिलया चला गया तो कि महलब जो चॉंटिनेटल डॉट हुट हो रहा है हमारी जो पर्थी के ओप जो महाधीप सरक रहे हैं उसका तो महाधीपों के शरक ने से जो अनिमल्स हैं जो प्रजातियां यहां रहती थी वह भी किया बोलते है इसको नाम चतुरभुलालाक। कै इसCr पीर जट जाता करे अन तुमे, इह रहना परतापसागर जो बना है हां तो यह पासे गाउं जए जड़केडी गाउं सडके किनारे तो बॉरकेडी गां जटा पासि चार भीर वीधू है। यह तो रािस्तान का ब तो ASI ने अब इसे प्रोटेक्टेट कर दिया है, तो कम अच्छा है, तो ASI के प्रोटेक्शन में आगया, और ASI के लिए मेरे से कई बार निकला हूं, और मुझे नहीं बता था कि यहां पर इतना रिच इतनी हिस्ट्री की इतनी इंपोर्टन चीज वह है, वह चुपी हुई है, बड़ा पता चल गया और आप लोहों को भी, यह वो रास्ता है, जो कि एक्शली MP से होते वह जाता है, लेकिन यह झाल झाल झाल